हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो आज बहुत ही सिंपल और बेसिक मसालों से हम egg curry तैयार करेंगे। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे एग को रख दिया है बॉयल होने के लिए। एग जब तक बॉयल होते हैं इसके लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। एक बाउल में हम डालेंगे एकदम फ्रेश दही, टू टेबल स्पून लेंगे दही। एकदम ताज़ा दही होना चाहिए, ये हमारा होममेड दही है। और थोड़े से मसाले इसमें जाएंगे। हाफ़ टी स्पून हमने हल्दी डाल दी है और थ्री टीस्पून धनिया पाउडर। रेड चिली पाउडर आप अपने टेस्ट के मुताबिक डाल दीजिए। तो हम यहाँ पर half teaspoon red chilli powder डाल रहे हैं और हाफ़ टी स्पून ही हमने गरम मसाला पाउडर डाल दिया है। और टू टेबल स्पून इसमें हम डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे और दही का ध्यान रखिएगा, दही खट्टा नहीं होना चाहिए। और ये एग बॉयल हो गए हैं तो एग को हार्ड बॉयल करना है और इस तरह से हल्का हल्का सा कट का निशान लगा देंगे दो तीन जगह पर। एग के ऊपर अब हम इसमें दो चुटकी हल्दी पाउडर डाल देंगे और दो ही चुटकी इसमें रेड चिली पाउडर डाल देंगे। आप चाहें तो बाउल को पकड़ के इस तरह से हिला सकते हैं और या आप हाथ से भी लगा सकते हैं, लेकिन हाथ जलने लगता है मिर्च की वजह से, तो आप बाउल को पकड़ के हिला दें। और अब एक हांडी में हम डालेंगे थ्री टेबल स्पून कुकिंग ऑयल। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब इसमें हम अंडे डाल के इन्हें फ्राई कर लेंगे। तो एग आप चाहें तो लाइट गोल्डन भी रख सकते हैं या इन्हें थोड़ा सा डार्क फ्राई कर सकते हैं। तो हमने बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं किया है, अब इन्हें हम निकाल लेंगे। और आपको अगर आलू इसमें ऐड करना है तो आप दो आलू तक डाल सकते हैं, उन्हें भी अच्छे से फ्राई कर लीजिए। और अब इसमें हमने डाल दिया है तीन चार लौंग, दो छोटी इलायची और बड़े साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। और बस इसे लाइट गोल्डन होने तक पकाएंगे, एकदम गोल्डन नहीं करेंगे, लाइट गोल्डन करेंगे। प्याज जब इतना गोल्डन हो जाएगा तब इसमें हम तैयार किया हुआ मसाला डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डालते हुए इसे अच्छे से भून लेंगे। तो बहुत अच्छे से मसाले की भुनाई करनी है। जब मसाला अच्छे से भुन जाएगा तब इसमें हम एग ऐड कर देंगे। अगर आप आलू डाल रहे हैं तो इस जगह पे आलू भी डाल दीजिए इसमें। और जितनी आपको करी रखनी है उतना पानी डाल दीजिए। तो हमने यहाँ पे हाफ़ कप पानी डाल दिया है।
नमक टेस्ट के मुताबिक ऐड कर दीजिए। मिक्स कर देंगे और इसे ढक कर सात मिनट तक पका लेंगे। तो सात आठ मिनट पकाने के बाद फ्लेम को हमने ऑफ़ कर दिया है। ये हमारी बहुत ही ज़बरदस्ती एग करी तैयार हुई है। अगर दही खट्टा नहीं होगा तो एग करी बहुत अच्छी बनेगी। और साथ में थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे, थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे। बस ये एग करी तैयार हो गई है। आलू इस वक्त घर पे थे नहीं नहीं तो हम भी डालते। एग के साथ आलू बहुत अच्छे लगते हैं। बहुत सिंपल सा वीडियो था। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को, शेयर करिए फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। Thank you, अल्लाह हाफिज़।